नमस्ते दोस्तो राष्ट्री परिक्षा एजनसी जिसे हम नैशनल टेस्टिंग एजनसी कहिते हैं इनके द्वारा 27 जुलाई 2022 को एक पब्लिक नोटीस जारी किया गया है जिसमें यंग अचीवर स्कॉलर्शिप आवार्ड स्कीम फायर वाइबरंट इंडिया जिसे हम SSV 2022 के रूप में जानते हैं यह मिनिस्टेप सोचल जस्टिस एंद इंपॉर्मेंट गवर्मेंट अप इंडिया अचीम नोन आज पी एम यंग अचीवर स्कॉलर्शिप आवार्ड स्कीम और वाइबर इंडिया पर आवार्ड आप स्कॉलर्शिप तो इलिजिबल कंडिदेट बिलोंगिंग टू अधर बैकवर्ड क्लास ओबीसी एकोनोमिकली बैकवर्ड क्लास एबीसी और डी नोटिफाइड नोमेडिक एंड सेमी नोमेडिक ट्राइब्स के लिए जिनकी इंकम जिनके पैरेंट्स की आई सालाना आई धाई लाग से ज्यादा ना हो और वो लड़क कि नवी और ग्यारवी कख्षा में पढ़ते हो ऐसे स्टूडेंट्स के लिए बेहत्तरिन अवसर प्रप्त हो सकता है और उसके लिए उनको स्कॉलरशिप अवार्ड अब स्कॉलरशिप अंडर द स्कीम इस थूर रिटेंट टेस्ट कॉल्ड एसस्वे एंटरंस टेस्ट नेशनल टेस्टिंग एजनसी के काम सिस्वे एंटरंस टेस्ट टेस्ट 2022 के रूप में कर रही हैं न्टे एसस्वे एंटर्स टेस्ट 2022 कंडट कर रही हैं इसका उद्देश यह है एकज़्ाम for selection of candidates belonging to OBC, EBC और D&T इन categories के students के लिए जो नवी और ग्यारावी क्लास में पढ़ते हैं उनको scholarship के रूप में अवार्ड किया जाएगा उनका selection जो process होती है वो computer based test मतलब CBT की होगी और pattern जो exam का होता है object type होते हैं जिसमें सव questions M.C.Q. types के प्रश्न पूछे जाएंगे duration होता है तीन घंटे medium होता है English और Hindi दोनों लेंग्वेज में date of examination होती है 11 सितंबर 2022 संड़े को आता है और exam cities भारत के लग 78, 78 cities में यह आयोजित की जा रही है अगर आपको fees है किसी भी candidates को कोई किसी भी प्रकार की fees देनी नहीं है और अब अगर आपको अपलाए करना चाहते हैं तो आपको यह site दी गई है इस site को क्लिक करके आप इस exam के लिए इस scholarship के लिए apply कर सकते है इसकी link आपको इस video के description box में दी गई है यह submission करना है online और इसका duration है 27 जुलाइस 2022 से लेकर 26 अगस 2022 जो ग्यारा बचकर पच्चास मिनेट तक आप इसको submit कर सकते हैं आपको यहां भी एक syllabus के बारे में बताया गया है यह scheme awards के लिए syllabus कैसा होता है उसके लिए eligibility कौन सी होती है और list of identified schools, exam cities, important dates, etc. के बारे में अगर जानना है तो आपको इस link को क्ल करना है यह link भी आपको इस video के description box में मिल जाएगी और जो candidates इस exam के लिए appear होना चाहते हैं उनके लिए information bulletin दिया गया है और वो जो link दी गई है इस link के माध्यम से वो apply कर सकते है 27 जुलाइस 2022 से लेकर 26 अगस 2022 के बीच में और आपको यह भी सुजाव दिया जता है कि आप NTA क इस site को विजिट करते रहे और update पाते रहे exam के लिए